चलिए अब देखते हैं प्राइम नंबर प्राइम नंबर की बात करें तो प्राइम नंबर क्या कहता है प्राइम नेच्रल नंबर याद रखना मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ प्राइम नेच्रल नंबर की प्राइम नेच्रल नंबर कहता है कि ऐसा नेच्रल नंबर जिसके exactly 2 factor हो, कितने हो 2 factor हो, ठीक है, अच्छा तो यानि की, हम कह सकते हैं कि अधर natural number में exactly 2 factor वाले number की बात करें, तो देखो natural number होते है, 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, 8 9 and so on, तो मैंने देखा यार 1, 1 की बात करें, तो 1, 1, 1 मतलब उसके पास तो 2 की factor है, तो उसे हम नहीं लेंगे लेकिन 2 को देखा, तो 2 को देखा, तो पता चलागी, यार 2 बोलता है मैं 2, 1, 2 होता हूँ, मैंने बुला वाह, तेरे पास तो exactly 2 factor है तो 2 हमारा prime number है same way, मैंने देखा 3 3 बोलता है, कि 3 1, 2, 3, मतलब इसके पास भी exactly कितने factor है, 2 factor है, तो ये हमारा क्या हो गया, prime number ठीक है, जिसके पास exactly 2 factor हो उसे क्या बुलाएंगे, prime number तो तब ही हमने देखा 4 ठीक है, 4 को देखा, तो पता चला कि 4 बोलता है, कि भई हमारे 1, 4, 4 होता है 2, 2, 4 होता है, तो इसके पास कितने factor है, 3 factor है, मतलब 2 से ज्यादा, तो ऐसे number को बुलाएंगे composite number, क्या बुलाएंगे composite number, ठीक है, ये composite natural number है, मतलब सिर्फ हम natural number की deal कर रहे है, याद रखना, ठीक है, तो 4 के इतने factor होगे, तो इसे composite बुलाएंगे, अच्छा, सोचो उसके बाद क्या आएगा, मैंने का 5, 5 को बुलाते है, 5, 1 मतलब इसके भी exactly दो factor है, इसलिए ये किस में आ जाएगा prime number में, जबकि अगर मैं उसके बाद का 6 ले लू तो 6 की बाद करे, तो 1, 6 and 2, 3 मतलब देखो, 1, 2, 3, 4 यानि कि more than 2 factor आ गए, इसलिए हम इसे किस में ले ले लेंगे composite number में, किस में ले लेंगे composite number में, ठीक है, same way 5 के बाद 6 यहाँ पर आ गया यहाँ पर 7 ले सकते हैं, हम यहाँ पर 8 ले सकते हैं, क्योंकि 7 means 1, 7, and so on यहाँ 8, 9, 10 ठीक है, and so on इस तरह से यह natural number ले सकते हैं, जिसके 2 factor हो, उसे हम ले लेंगे prime में, जिसके 3 factor हो, उसे किस में ले लेंगे, composite में, अब एक और बढ़िया बात बता दू कि हमने यहाँ चालो किया 2 से, तो 1 तो सला किसे में नहीं आया, तो sir 1 किस में ले, मैंने का 1 is neither prime nor composite, वो किसी में नहीं आता, वो दोनों मैंसे किसी में नहीं आता, वो बीच वाला है, ठीक है, तो उसे छोड़ दिया है, आचा, इसके बाद इसी से related एक बढ़िया term है, जिसे सीखना चाहिए, इसे बुलाते है, co prime number क्या बुलाते है, co prime हो 1 से, किससे divisible हो सिर्फ 1 से, ऐसे number को बुलाएंगे co prime numbers, क्या बुलाएंगे co prime numbers for example, मैंने लिया 2 and 3, ठीक है, मैंने क्या लिया 2 and 3, तो मैंने देगा 2 को and 3 को, एक 1 ही है, जो दोनों को commonly divide कर सकता है, क्योंकि 2 को 2 से तो divide किया जा सकता है, लेकिन 3 को 2 से divide किया, नहीं जा सकता है, इसलिए 2 and 3, दोनों के से divisible है, सिर्फ 1 से, सिर्फ 1 से, इसलिए इसे क्या बुलाएंगे, co prime number, अच्छा, बचे ने कहा, सर जी, अगर मैं 5 and 7 की pair ले लू, 5 and 7 की pair ले लू, तो मैंने अगर आप 5 and 7 लो, तो देखो 5 and 7, दोनों सिर्फ 1 से divisible है, दोनों सिर्फ 1 से divisible है, इसलिए इसे भी क्या कहेंगे co prime number, साथ में हम चाहें, तो कोई और भी number ले सकते हैं, कि चलो कुसी की जगा मुझे मन करता कि भाई 6 and 7 ले लू, तो यहाँ देखो 6 and 7, कैसे हैं, 6 कुछ कहेंगे सर, यह तो 2 से and 3 से divisible है, मैंने का, यार 7 नहीं है ऐसा मतले लेना, यह 6 and 7, दोनों किस से divisible है यह हमें देखना है, और ऐसा एक ही number है जो इन दोनों को divide कर सकता है वो है हमारा प्यारा 1, वो है हमारा प्यारा 1, तो यह दोनों भी सिर्फ 1 से divisible है, इसलिए यह क्या हो गए, को प्राइम नंबर क्या हो गए, को प्राइम नंबर अच्छा तभी बच्चे ने का, सर इसका use कहा है को प्राइम नंबर आपने कहा देखे थे मैंने बुला, अपने पेर देखी होती थी लेकिन अब तक आपने observe नहीं किया ठीक है, एक बढ़िया बात आपको बता दू कि जब भी, ठीक है, जब भी आपके पास 4 upon 6 ऐसा नंबर आता था, 4 upon 6 तो आप इसे क्या बुलाते थे, सर यह है यह है 2 तूजा, यह है 3 तूजा यह लिखते थे आप 2 upon 3 तो यह क्या किया आपने lowest term में लिखा क्या लिखा? lowest term में लिखा, क्योंकि fraction का एक rule है कि हमें उसे lowest term में लिखना होता है ठीक है, lowest term में, तो यहाँ देखा हमने lowest term में लिखा, तो यह 2 and 3 2 & 3 जो कि किस से divisible है now cutting possible नहीं है यानि वो सिर्फ 1 से divisible है तो मैं कह सकता हूँ 2 & 3 कैसे है co prime number है कैसे है co prime number है इसी के साथ एक और बढ़िया चीज है सीखने जैसी decimal number क्या है decimal number मतलब ऐसे number जिसमें हमें पता है कि dot आता था क्या आता था dot आता था मतलब full stop नहीं यह dot represent करता है decimal like 2.5 ठीक है यह number हमने देखा है same way 0.3333 यह number भी हमने देखे है same way एक और टाइप का number आता है 0.10110 and so on तो हमने क्या observe किया हमने observe किया यह 3 decimal number तो है लेकिन थोड़े अलग type के है थोड़े से अलग type के है यह यहां रुक चुका है stop हो चुका है point के बाद एक digit के बाद stop हो चुका है ठीक है अगर कोई number stop हो जाए after certain digit तो उस ऐसे decimal form को बुलाते है terminating क्या बुलाते है terminating जैसे उसे मैंने T से represent किया है ठीक है अच्छे यहां पे देखो continuously यह जा रहा है और साथ में repetition भी हो रहा है देखो यह continuously number जा रहा है तो इसे बुलाते है non-terminating क्या बुलाते है non-terminating साथ में यहां पे मैंने देखा number repeat भी हो रहा है तो इसे बुलाया मैंने repeating and repeating मतलब यह number कैसा है non-terminating and repeating यानि कि recurring री अकरिंग हो रहा है मतलब रिपीट हो रहा है तो यह भी नॉन टर्मिनेटिंग है आपकी बात तो सही है लेकिन यहां पर रिपीट नहीं हो रहा है यहां 10 था यहां 110 है 10 और 110 में बहुत बड़ा डिफरंस है तो यह रिपीटिंग नहीं कहा जा सकता इसलिए इसे मैं नॉन repeating या non recurring ऐसे वर से denote कर देता हूं देखो decimal form के बारे में हम आगे भी पढ़ने वाले हैं तो इसे अभी यहां रहने देते हैं और आगे के next number की और जाते हैं ठीक तो next हमारा यहां पर बहुत ही प्यारा सा number है जिसके बारे में फिय पॉण क्यों ऐसे number को क्या बुला लेंगे हम फ्रेक्शनल लंबर याद रखना नीचे जीरो अलाउड नहीं है नीचे जीरो अलाउड नहीं है पी एंड क्यू तो हम पता ही हैं हम इंटीजर लेने वाले क्योंकि फ्रेक्शनल एक्शुली हम उसी को क्या रखना उपर क्या बोलते है नौर्ममल्ली लंबर ठीक है उसी को क्यों अंन् आपको फ्रेक्शनल लंबर है यह सब तो पता ही है लेकिन यह अधि ऑपते बाते बताओ तो मैंने कहा देखो अगर कभी आपको ऐसी number line दिखे यहाँ one है यहाँ पे two है यहाँ पे three है तो मुझे अगर between one and two ठीक है one and two के अगर मुझे part करने हो यानि fraction करने हो तो मैं क्या करूँगा fractional number का use करूँगा कि यह जो one and two थे ठीक है यह जो one and two थे उसको क्या किया मैंने कि भई उसके मुझे suppose कितने टुकडे करने है वो decide करना है कि for example इसके बीच में मुझे चार number चाहिए ठीक है तो मैं क्या करूँगा उससे एक ज्यादा उसे multiply कर दूँगा ताकि मुझे अंदर total 5 टुकडे मिल जाए कि multiply by 5 upon 5 यहाँ भी मैंने क्या किया multiply by 5 upon 5 तो क्या हुआ 155 नीचे क्या मिला 5 25 नीचे क्या मिला 5 ठीक है मैंने क्या किया कि उपर नीचे 5 से multiply किया ठीक है ताकि क्या हो कि divide by 5 हो जाए divide by 5 होने से क्या होगा इन दोने के बीच में numbers क्या हो जाएंगे five parts में डिवाइड हो जाएंगे अच्छा तो अब क्या होगा मैंने बोला देको ये 1 को हमने क्या लिख दिया 5 अपॉन 5 तू को क्या लिख दिया 10 अपॉन 5 तो अब ये बन चुका है हमारा 5 अपॉन 5 ठीक है और ये बन चुका है हमारा 10 अपॉन 5 सोचो अगर मैं 5 के बाद कोई नंबर को ढूंडू ठीक है मैंने यहां इसके पांच टुकड़े कर दी है अंदर ठीक है तो मैं कह सकता हूँ 5 by 5 के बाद नंबर कौन सा आएगा 6 by 5 उसके बाद 7 by 5 उसके बाद 8 by 5 और उसके बाद 9 by 5 ठीक है तो यहां मैंने अब्जल किया कि देखो यहां पर 1,2,3,4,5 ऐसे 5 टुकड़े तो किये मतलब यसे 5 स्लोट तो किये लेकिन बीच में नंबर कितने आए तो मैंने देखा कि इस 1 और इस 2 के बीच में मुझे 1,2,3,4 चार ही नंबर मिले अच्छा सर हमने 5 से मल्टीपलाई किया और हमें 4 ही नंबर मिले यस य पार्ट से मतलब जितने पार्ट जीए उतने से कर दो तो चलेगा ठीक है अच्छे से समझना क्या कहना चाहता हूँ जितने नंबर जीए सपोज आपको कभी बीटीवीन 1 & 2 4 नंबर जीए ठीक है तो आप क्या करोगे उपर नीचे अच्छे सर डायरेकल हम कोई 10 या 100 ऐसे कर दे तो मैंने बोला चलेगा ठीक है तो तभी बच्चे का सवाल था सर आपने 5 से मल्टिवलाई किया तो आपको 4 नंबर मिल गए अगर हम 100 से करते तो हमें 99 नंबर मिल जाते मैंने का डेफिनेटली सर इस हिसाब से तो किसी भी दो नंबर के बीच में ऐसे पी अपॉन क्य यह एक कहने का है रिस नल सब्सकर छीमि linивать number मिल सकते हैं मैंने का यस तो हम कह सकते हैं कि गरार इंफायनाइट रिश्नल नंबर बीट्वीन हेनेटली तो नंबर तो यह जात नाम यह रगनाम कह सकते हैं ऐसे अव् largest नंबर और और वो भी कैसा दूनडा जाता है मैं बताओ ठीक है तो आप इस तरह से दो नंबर के बीच में जितने नंबर चीए वो ढूंड सकते हो अच्छा बचे ने का सर हमने यहां पांच पार्ट किये तो हमें चार नंबर मिले सोचो हमें कभी कुछ ज्यादा नंबर चीए हो तो मैंने का आसान है चलिए सपोज मुझे टू इस नंबर चीए उसके बीच में कितने चीए नाइन नंबर ठीक है संपोज मैंने मान लियर थरी यहां पे है टू एंठी के बीच में मुझे नाइन नंबर चीए तो 9 में प्लस 1 कर दूंगा देखो यहां 4 था तो यहां मैंने 5 से multiply किया था सेम यहां पर 9 नमबर चीए इसलिए मैं किस से multiply करूंगा ऊपर नीचे 10 से बच्चे ने का सर 2 10 सा 20 मैंने का सही है 3 10 सा 30 मैंने का सही है नीचे कौन है 10 त्यान से देखो 20 upon 10 is actually 2 30 upon 10 is actually 3 मतलब actually मैंने 2 and 3 ही लिखा है बस हो इसे अलग तरीके से लिखा हुआ है अच्छा सोचो 20 upon 10 और 30 upon 10 यही है दोनों उन दोनों के बीच में आपको number यहां नहीं दिख रहे थे लेकिन अब दिखेंगे क्यों हमें 20 के बाद आता है 21 upon 10 ठीक है उसके बाद क्या आ जाता है 22 upon 10 and so on last में क्या जाएगा 29 upon 10 क्योंकि यह है 30 upon 10 ठीक है तो हम इस तरह से इसके बीच में 9 national number तूट सकते है या फिर fractional number तूट सकते है ठीक है अच्छा बचे ने का सर यह तो ज्यादा number की बात आये तब अच्छा सोचो कभी हमें 2-3 number ही चाहिए तो भी इतनी मेहनत करनी है मैंने का नहीं ऐसा ज़रूर नहीं आप यह pattern भी यूज कर सकते हो दूसरा तरीका भी है कि आपने यहाँ पे क्या किया 1 लिया फिर ठीक है यहाँ पे 2 लिया यहाँ पे 3 लिया यहाँ पे 4 लिया सपोज मुझे 2 & 3 के बीच में सिर्फ एक number चीए तो मैं क्या करूंगा मैंने का यह इ बीच वाला नंबर देगा तो मैंने का भी पहले रेशनल नंबर के लिए मैं कह दूंगा कि हमें क्या करना पड़ेगा 2 प्लस 3 अपन टू ठीक इन दोनों का प्लस अपन टू विच इस 5 by 2 यह क्या होगा हमारा 5 by 2 तो बच्चे ने कहा सर जी एक और काम कर सकते है यह 5 by 2 मिल यह एक नंबर के लिए सोचो अगर हमेचे इन दोनों के बीच में और नंबर चीए तो मैंने बोला देखो इन दोनों के बीच का नंबर ढूंडो यहां का ठीक है इन दोनों का मिड़ पॉंडो यह नंबर भी मेरे ख्याल से 2 & 3 के बीच में ही है ठीक है तो यह नंबर कैसे म मैं कह सकता हूँ कि ये इन दोनों के बीच में भी आएगा तो 5 by 2 and 3 का midpoint यहां आता है जो कि 2 and 3 का क्या है इनके बीच का number है वो भी rational है क्योंकि P upon Q form तो हमें दिखी रहा है तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ कि 5 by 2 plus 3 upon 2 करना है याद रहना दोनों number का plus divide by 2 तो करना ही है तभी ये फ्रेक्शनल number इन दोनों के बीच का ही है या फिर ये rational number क्योंकि fractional number मतलब यहां हम rational number की बात कर रहे है ठीक है उसी का एक type था तो मैंने आपको दिखा दिया ठीक है थैंक्यू